हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी स्मार्ट स्टूडियो में। आज हम physics के महत्वपूर्ण टॉपिक मापन, मात्रक व त्रुटि के बारे में पढ़ेंगे। इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको देखेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। मापन, मात्रक और त्रुटि। पहला प्रश्न है, विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसमें द्रव्य, ऊर्जा और उसकी पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है? भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान के अंतर्गत द्रव्य, ऊर्जा और उसकी पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। दूसरा प्रश्न है, भौतिकी के नियमों को जिन राशियों के पदों में व्यक्त किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? भौतिक राशि। भौतिकी के नियमों को जिन राशियों के पदों में व्यक्त किया जाता है उन्हें भौतिक राशि कहा जाता है। तीसरा प्रश्न है, मापन एवं मात्रक के आधार पर भौतिक राशि कितने प्रकार की होती हैं? तो इसका राइट आंसर है ए, तीन। मापन एवं मात्रक के आधार पर भौतिक राशि तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? मूल राशि, व्युत्पन्न राशि और संपूरक राशि। मूल राशि, व्युत्पन्न राशि और संपूरक राशि। चौथा प्रश्न है, दिशा और परिणाम के आधार पर भौतिक राशि कितने प्रकार की होती हैं? इसका राइट आंसर है ए, दो प्रकार की। कौन कौन सी? सदिश राशि और अदिश राशि। सदिश राशि और अदिश राशि। सदिश राशि को व्यक्त करने के लिए दिशा और परिणाम दोनों की आवश्यकता होती है, जबकि अदिश राशि को व्यक्त करने के लिए केवल परिणाम की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं। पांचवा प्रश्न है, भौतिक राशि, भौतिक विज्ञान में मूल राशियों की कुल संख्या कितनी होती है? सात। भौतिक विज्ञान में मूल राशियों की संख्या सात होती है। छठवां प्रश्न है, भौतिक विज्ञान में पूरक राशियों की कुल कितनी संख्या होती है? दो। भौतिक विज्ञान में पूरक राशियों की कुल संख्या दो होती है। सातवां प्रश्न है, किसी भौतिक राशि का उसके निश्चित मानक से तुलनात्मक अध्ययन क्या कहलाता है? मापन कहलाता है। किसी भौतिक राशि का उसके निश्चित मानक से तुलनात्मक अध्ययन क्या कहलाता है? मापन कहलाता है। आठवां प्रश्न है, किसी भौतिक राशि को मापने के लिए स्वेच्छा से चुने गए किसी निश्चित परिणाम को क्या कहते हैं? क्या कहा जाता है? मात्रक कहा जाता है। प्रत्येक भौतिक राशि को मापने के लिए स्वेच्छा से चुने गए किसी निश्चित परिणाम को मात्रक कहा जाता है। नौवां प्रश्न है, मात्रकों को मापने की कुल कितनी पद्धति हैं? चार पद्धतियां हैं। मात्रकों को मापने की कुल कितनी पद्धतियां हैं? चार पद्धति। कौन कौन सी? एसआई पद्धति, एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति और एफपीएस पद्धति। एसआई पद्धति, एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति और एफपीएस पद्धति, यह चार पद्धतियाँ होती हैं। दसवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में मूल मात्रक की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर है सी, सात। एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या सात है और पूरक मात्रकों की संख्या दो है। एसआई पद्धति में लंबाई का मूल मात्रक क्या होता है? मीटर। एसआई पद्धति में लंबाई का मूल मात्रक मीटर होता है। किलोग्राम किसका मात्रक होता है? द्रव्यमान का। सेकंड समय का मात्रक होता है और केल्विन ताप का मात्रक होता है। बारहवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में द्रव्यमान का मूल मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है। एसआई पद्धति में द्रव्यमान का मूल मात्रक किलोग्राम है। एसआई पद्धति में समय का मूल मात्रक क्या है? सेकंड है। चौदहवां चौदहवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में ताप का मूल मात्रक क्या है? केल्विन। एसआई पद्धति में ताप का मूल मात्रक केल्विन है। ताप के अन्य मात्रक डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री सेल्सियस हैं, ये भी आपको याद रखना है। लेकिन एसआई पद्धति में ताप का मूल मात्रक केल्विन है। जूल किसका मात्रक होता है? जूल कार्य का मात्रक होता है। पंद्रहवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में विद्युत धारा का मूल मात्रक क्या है? एसआई पद्धति में विद्युत धारा का मूल मात्रक क्या है? तो इसका राइट आंसर है सी, एम्पियर। विद्युत धारा का मूल मात्रक एम्पियर होता है। एक माइक्रो एम्पियर में कितनी एम्पियर धारा होती है? Ten to the power minus six ampere धारा। एक माइक्रो एम्पियर में ten to the power minus six ampere धारा होती है और एक मिली एम्पियर में ten to the power minus तीन एम्पियर धारा होती है। ये आपको याद रखना है। सोलहवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में ज्योति तीव्रता का मूल मात्रक क्या है? कैंडेला। एसआई पद्धति में ज्योति तीव्रता का मूल मात्रक कैंडेला है। सतवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में पदार्थ के परिमाण का मूल मात्रक क्या है? मोल। एसआई पद्धति में पदार्थ के परिमाण का मूल मात्रक मोल है। एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? Six point zero two three into ten to the power two three परमाणु होते हैं। एक मोल में six point zero two three into ten to the power two three परमाणु होते हैं। ये आपको याद रखना है। पदार्थ के परिमाण का मूल मात्रक मोल होता है। अठारहवां अठारहवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में समतल कोण का संपूरक मात्रक क्या होता है? रेडियन। एसआई पद्धति में समतल कोण का संपूरक मात्रक रेडियन होता है, जबकि स्टेरेडियन घन कोण का मात्रक होता है। घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन और समतल कोण का मात्रक रेडियन।
उन्नीसवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में घन कोण का संपूरक मात्रक क्या होता है? स्टेरेडियन। घन कोण का संपूरक मात्रक स्टेरेडियन, जबकि समतल कोण का संपूरक मात्रक रेडियन होता है। बीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन ताप का मात्रक है? तो इसका राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन ताप का मात्रक है? तो इसका राइट आंसर है D, degree Celsius, degree centigrade और केल्विन, यह सभी ताप की मात्रक हैं। और ताप का एसआई मात्रक क्या होता है? केल्विन होता है। ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है, यह आपको याद रखना है। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन आवृत्ति का मात्रक है? तो इसका राइट आंसर है ए और बी दोनों। हर्टेज और कंपन प्रति सेकंड आवृत्ति के मात्रक होते हैं। आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? हर्टेज होता है। आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्टेज होता है। अब हम मूल राशियाँ व उनके मात्रक देख लेते हैं। लंबाई का मूल मात्रक मीटर होता है। लंबाई का मूल मात्रक मीटर होता है। द्रव्यमान का मूल मात्रक किलोग्राम होता है। समय का मूल मात्रक सेकंड होता है। विद्युत धारा का मूल मात्रक एम्पियर होता है। ताप का मूल मात्रक केल्विन होता है। ज्योति तीव्रता का मूल मात्रक कैंडेला होता है और पदार्थ की मात्रा का मूल मात्रक मोल होता है। यह आपको याद रखना है और यह उसके प्रतीक हैं। बाईसवां प्रश्न है, एमकेएस पद्धति का अन्य नाम क्या है? एमकेएस पद्धति का अन्य नाम मीट्रिक पद्धति है। मापन की चार पद्धतियां होती हैं, एसआई पद्धति, एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति और एफपीएस पद्धति। एमकेएस पद्धति का अन्य नाम मीट्रिक पद्धति है। तेईसवां प्रश्न है, सीजीएस पद्धति का अन्य नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है बी और सी दोनों। सीजीएस पद्धति का अन्य नाम डेसिमल पद्धति और गॉसियन पद्धति है, यह आपको याद रखना है। एमकेएस पद्धति का अन्य नाम मीट्रिक पद्धति है, डेसिमल और सीजीएस पद्धति का अन्य नाम डेसिमल पद्धति और गॉसियन पद्धति है। तेईसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखते हैं कौन सा कथन सही है। एमकेएस पद्धति का अन्य नाम मीट्रिक पद्धति है, यह कथन सही है। सीजीएस पद्धति को डेसिमल पद्धति और गॉसियन पद्धति भी कहते हैं, यह कथन भी सही है। एफपीएस पद्धति को ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं, यह कथन भी सत्य है। अतः इसका राइट आंसर डी होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? डी। चौबीसवां प्रश्न है, एसआई पद्धति निम्न में से किस पद्धति का उन्नत रूप है? एसआई पद्धति किस पद्धति का उन्नत रूप है? एमकेएस पद्धति का। एसआई पद्धति एमकेएस पद्धति का उन्नत रूप होता है।
मापन की कितनी पद्धतियां हैं? चार पद्धति, एसआई पद्धति, एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति और एफपीएस पद्धति। एमकेएस पद्धति में लंबाई का मात्रक मीटर, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और समय का मात्रक सेकंड होता है। सीजीएस पद्धति में लंबाई का मात्रक सेंटीग्राम सॉरी सेंटीमीटर, द्रव्यमान का मात्रक ग्राम और समय का मात्रक सेकंड होता है। जबकि एफपीएस पद्धति में लंबाई का मात्रक फुट, द्रव्यमान का मात्रक पाउंड और समय का मात्रक सेकंड होता है। ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां प्रश्न है, एसआई पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है? एसआई पद्धति में बल का मात्रक न्यूटन होता है। एक न्यूटन में कितने डायन होते हैं? एक न्यूटन में टेन टू दी पावर पाँच डायन होते हैं। एक न्यूटन में कितने डायन होते हैं? टेन टू दी पावर पाँच डायन। बल का एसआई मात्रक न्यूटन है, जबकि सीजीएस मात्रक डायन होता है। ये आपको याद रखना है। एसआई पद्धति में कार्य का मात्रक क्या होता है? जूल। एसआई पद्धति में कार्य का मात्रक जूल होता है, जबकि सीजीएस पद्धति में अर्ग होता है। एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? एक जूल में ten to the power seven अर्ग होते हैं। एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? Ten to the power minus ten to the power seven अर्ग होते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है, एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं? एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है ten to the power minus ten metre होते हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, एक माइक्रोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक माइक्रोमीटर में ten to the power minus six metre होते हैं व एक एंगस्ट्रॉम में ten to the power minus ten metre होते हैं। ये आपको याद रखना है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, एक नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है ten to the power minus nine nanometre, ten to the power minus nine metre होते हैं। जबकि एक माइक्रोमीटर में ten to the power minus six metre होते हैं। उनतीसवां प्रश्न है, एक पिकोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक पिकोमीटर में ten to the power minus twelve metre होते हैं। एक पिकोमीटर में ten to the power minus twelve metre होते हैं। तीसवा प्रश्न है, एक फेमटोमीटर में कितने मीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है D, ten to the power minus fifteen metre. एक फेमटोमीटर में ten to the power minus fifteen metre होते हैं। इकतीसवां प्रश्न है, एक एक्टोमीटर एटोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक एटोमीटर में ten to the power minus eighteen metre होते हैं। एक एटोमीटर में ten to the power minus eighteen metre होते हैं। बत्तीसवां प्रश्न है, एक जेप्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power minus twenty one metre. एक जेप्टोमीटर में ten to the power minus twenty one metre होते हैं।
एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power minus चौबीस हेक्टोमीटर। एक एटोमीटर में ten to the power minus eighteen metre होते हैं। एक हेक्टोमीटर में ten to the power minus twenty one metre होते हैं, जबकि एक हेक्टोमीटर में ten to the power minus चौबीस हेक्टोमीटर मीटर होते हैं। अब हम इनको शुरू एक बार फिर देख लेते हैं। एक डेसीमीटर में ten to the power minus one metre होते हैं। एक सेंटीमीटर में ten to the power minus two metre होते हैं। एक मिलीमीटर में ten to the power minus तीन मीटर होते हैं। एक माइक्रोमीटर में ten to the power minus six metre होते हैं। एक नैनोमीटर में ten to the power minus nine metre होते हैं। एक पिकोमीटर में ten to the power minus twelve metre होते हैं। एक फेमटोमीटर में ten to the power minus fifteen metre होते हैं। एक एटोमीटर में ten to the power minus eighteen metre होते हैं। एक हेक्टोमीटर में ten to the power minus twenty one metre होते हैं और एक हेक्टोमीटर में ten to the power minus चौबीस मीटर होते हैं। ये आपको याद रखना है। बत्तीसवां प्रश्न है, एक मेगामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक मेगा, अभी हमने घटते हुए क्रम को, घटते हुई घातों को देखा, अब हम बढ़ती हुई घातों को देखते हैं। एक मेगामीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power six metre. एक मेगामीटर में ten to the power six metre होते हैं। तैंतीसवां प्रश्न है, एक गीगामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक गीगामीटर में ten to the power ten to the power nine metre होते हैं। एक टेरामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक टेरामीटर में ten to the power twelve metre होते हैं। एक मेगामीटर में ten to the power six metre और एक टेरोमीटर में ten to the power twelve metre होते हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, एक पेटामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक पेटामीटर में ten to the power eighteen metre होते हैं। Ten to the power eighteen metre होते हैं। छत्तीसवां प्रश्न है, एक एक्सामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक एक्सामीटर में ten to the power eighteen metre होते हैं। एक एक्सामीटर में ten to the power eighteen hexametre होते हैं, सॉरी मीटर होते हैं। सैंतीसवां प्रश्न है, एक जेक्टा जेट्टामीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power twenty one. एक जेट्टामीटर में ten to the power twenty one metre होते हैं। एक योट्टामीटर में कितने मीटर होते हैं? एक योट्टामीटर में टेन टू दी पावर चौबीस मीटर होते हैं। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power twenty three metre होते हैं। एक किलोमीटर में ten to the power three metre होते हैं। अड़तीसवां प्रश्न है, एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक हेक्टोमीटर में ten to the power two metre होते हैं।
एक डेकामीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power one metre होते हैं। एक डेकामीटर में ten to the power one metre होते हैं। चालीसवां प्रश्न है, एक डेसीमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक डेसीमीटर में ten to the power minus one metre होते हैं, जबकि एक डेकामीटर एक डेकामीटर में ten to the power one metre होते हैं। ये आपको याद रखना है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। इकतालीसवां प्रश्न है, एक सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक सेंटीमीटर में ten to the power minus two metre होते हैं, जबकि एक हेक्टोमीटर में, एक हेक्टोमीटर में ten to the power two metre होते हैं। बयालीसवां प्रश्न है, एक मिलीमीटर में कितने मीटर होते हैं? Ten to the power minus तीन मीटर होते हैं, जबकि एक किलोमीटर में टेन टू the power तीन मीटर होते हैं। अब हम बढ़ती हुई घातों को देखते हैं। एक डेकामीटर में ten to the power one metre होता है, एक हेक्टोमीटर में ten to the power two metre होता है, एक किलोमीटर में ten to the power three metre होता है, एक मेगामीटर में ten to the power six metre होता है, एक गीगामीटर में ten to the power nine metre होता है, एक टेरामीटर में ten to the power twelve metre होता है, एक पेटामीटर में ten to the power fifteen metre होता है, एक एक्सामीटर में ten to the power eighteen metre होता है, एक जोटोमीटर में ten to the power twenty one metre होता है और एक योटोमीटर में टेन टू दी पावर चौबीस मीटर होता है। ये आपको याद रखना है। तैंतालीसवां प्रश्न है, एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं? अब हम मात्रकों का रूपांतरण देखते हैं कि अन्य राशियों का दूसरी राशियों से किस प्रकार संबंध है। एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं? एक दशमलव छः किलोमीटर। एक मील में एक दशमलव छः किलोमीटर होते हैं। चवालीसवां प्रश्न है, एक खगोलीय मात्रक में कितने मीटर होते हैं? एक खगोलीय मात्रक में कितने मीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है one point five into ten to the power eleven metre. एक खगोलीय मात्रक में one point five into ten to the power eleven metre होते हैं। लंबाई का रूपांतरण हम इसको एक बार देख लेते हैं। एक आर्मस्ट्रॉन्ग में ten to the power minus ten metre होते हैं। एक प्रकाश वर्ष में कितने मीटर होते हैं? Nine point four six into ten to the power fifteen metre होते हैं। एक खगोलीय मात्रक में one point five into ten to the power eleven metre होते हैं। एक पार्सिक में three point zero eight into ten to the power eighteen metre होते हैं या एक पार्सिक में थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष होते हैं। दूरी को मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? पार्सिक। दूरी को मापने की सबसे बड़ी इकाई पार्सिक होती है। एक मील में सत्रह सौ साठ गज होते हैं या यह भी बोल सकते हैं कि एक मील में वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होते हैं और एक समुद्री मील में वन पॉइंट एट किलोमीटर होते हैं। ये आपको याद रखना है।
चवालीसवां प्रश्न है, एक मीट्रिक टन में कितने किलोमीटर होते हैं? एक मीट्रिक टन में, सॉरी, एक मीट्रिक टन में कितने किलोग्राम होते हैं? एक हज़ार किलोग्राम। एक टन में सौ किलोग्राम, जबकि एक मीट्रिक टन में एक हज़ार किलोग्राम होते हैं। पैंतालीसवां प्रश्न है, एक पाउंड में कितने किलोग्राम होते हैं? एक पाउंड में कितने किलोग्राम होते हैं? तो इसका राइट आंसर है zero point four five, zero point four five. छियालीसवां प्रश्न है, एक चंद्रशेखर सीमा का मान कितना होता है? एक चंद्रशेखर सीमा का मान कितना होता है? वन पॉइंट फोर इंटू सूर्य का द्रव्यमान। एक चंद्रशेखर सीमा का मान वन पॉइंट फोर इंटू सूर्य का द्रव्यमान के बराबर होता है। द्रव्यमान का रूपांतरण, द्रव्यमान का रूपांतरण एक औंस में अट्ठाईस दशमलव पैंतीस ग्राम होते हैं। एक औंस में अट्ठाईस दशमलव पैंतीस ग्राम होते हैं। एक स्लग में चौदह दशमलव पाँच नौ किलोग्राम होते हैं। एक स्लग में चौदह दशमलव पाँच नौ किलोग्राम होते हैं। एक पाउंड में जीरो दशमलव चार पाँच किलोग्राम होते हैं। एक पाउंड में जीरो दशमलव चार पाँच किलोग्राम होते हैं। जबकि एक किलोग्राम में कितने पाउंड होते हैं? एक किलोग्राम में दो दशमलव दो जीरो पाउंड होते हैं। एक किलोग्राम में कितने पाउंड होते हैं? दो दशमलव दो जीरो पाउंड होते हैं। एक क्विंटल में सौ किलोग्राम होते हैं व एक मीट्रिक टन में एक हज़ार किलोग्राम होते हैं। एक परमाणु द्रव्यमान का मान कितना होता है? One point six into ten to the power minus seventeen kilogram व एक चंद्रशेखर सीमा का मान वन पॉइंट फोर इंटू सूर्य के द्रव्यमान के बराबर होता है। ये आपको याद रखना है। छियालीस, सैंतालीसवां प्रश्न है, एक मीटर में कितने फुट होते हैं? एक मीटर में कितने फुट होते हैं? तो इसका राइट आंसर है उनतालीस दशमलव तीन सात फुट। एक मीटर में उनतालीस दशमलव तीन सात फुट होते हैं। अड़तालीसवां प्रश्न है, एक फुट में कितने मीटर होते हैं? एक फुट में कितने मीटर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है जीरो पॉइंट थ्री जीरो। एक फुट में जीरो पॉइंट थ्री जीरो मीटर होते हैं। लंबाई का रूपांतरण, लंबाई का रूपांतरण एक फुट में बारह इंच होते हैं या एक फुट में तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर होते हैं। एक मीटर में कितने इंच होते हैं? उनतालीस दशमलव तीन सात इंच। एक इंच में दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होते हैं और एक म्यू में ten to the power minus six metre होते हैं। उनचासवां प्रश्न है, एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं? एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं? दो दशमलव पाँच हेक्टेयर। एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है सी, सौ हेक्टेयर। एक वर्ग किलोमीटर में सौ हेक्टेयर होते हैं। क्षेत्रफल का रूपांतरण, एक एकड़ में एक एकड़ में चार हज़ार छियालीस वर्ग मीटर होते हैं। एक एकड़ में चार हज़ार छियालीस वर्ग मीटर होते हैं। एक हेक्टेयर में दो दशमलव पाँच एकड़ होते हैं। सौ हेक्टेयर में एक वर्ग किलोमीटर होता है। सौ हेक्टेयर का अर्थ है एक वर्ग किलोमीटर। एक वर्ग मील में दो दशमलव छः वर्ग हेक्टेयर होता है या दो सौ उनसठ हेक्टेयर होता है। इसको एकड़ में परिवर्तित करें तो छः सौ चालीस एकड़, एक वर्ग मील में छः सौ चालीस एकड़ होते हैं। इक्यावनवा प्रश्न है, एक बैरल में कितने लीटर होते हैं? एक बैरल में एक सौ अंठावन दशमलव नौ आठ लीटर होते हैं। एक बैरल में एक सौ अंठावन दशमलव नौ आठ लीटर होते हैं, ये आपको याद रखना है। एक लीटर में कितने पिंट होते हैं? वन पॉइंट सेवन सिक्स पिंट होते हैं। दस लीटर में दो दशमलव दो गैलन होते हैं। एक बैरल में एक सौ अंठावन दशमलव नौ आठ लीटर होते हैं, जबकि एक गैलन में तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर होते हैं। ये आपको सब याद रखना है डेटा। बयालीसवां प्रश्न है, किसी राशि के मापे गए मान और वास्तविक मान के अंतर को क्या कहते हैं? त्रुटि। किसी राशि के मापे गए मान और वास्तविक मान के अंतर को त्रुटि कहते हैं। तिरपनवा प्रश्न है, किसी मापक यंत्र द्वारा मापा जा सकने वाला छोटे से छोटा मान क्या कहलाता है? अल्पतमांक कहलाता है। किसी मापक यंत्र द्वारा मापे जा सकने वाला छोटा से छोटा मान अल्पतमांक कहलाता है। साधारण पैमाने का अल्पतमांक कितना होता है? ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर। साधारण पैमाने का अल्पतमांक ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है, जबकि वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर होता है। ये साधारण पैमाने और ये वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज का अल्पतमांक कितना होता है? ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो वन सेंटीमीटर। ये आपको याद रखना है। साधारण पैमाने का अल्पतमांक, वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक व स्क्रू गेज का अल्पतमांक। चौवनवा प्रश्न है, किसी भौतिक राशि के मात्रक को मूल मात्रकों को पदों में व्यक्त करने के लिए जो घातें लगाई जाती हैं उन्हें क्या कहते हैं? विमाएँ। किसी भौतिक राशि के मात्रक को मूल मात्रकों के पदों में व्यक्त करने के लिए मूल मात्रक पर जो घातें लगाई जाती हैं उन्हें विमाएँ कहते हैं। मूल राशि की विमाएँ, लंबाई की विमा किससे प्रदर्शित करते हैं? एल से। द्रव्यमान की विमा एम से प्रदर्शित करते हैं। समय की विमा टी है। ताप की विमा के है। विद्युत धारा की विमा ए है। ज्योति तीव्रता की विमा सी है, सी डी है और पदार्थ की मात्रा की विमा एम है। यह उनके प्रतीक चिन्ह है विमा के। Thanks for watching. यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चल।